नमस्कार दोस्तों, स्वागत है पीडब्ल्यू OnlyIAS में। अभी कुछ ही दिनों में अब budget आने वाला है और budget के अराउंड जो हमने पहली फोटो रिलीज हुई देखी वो ये थी जब फाइनेंस मिनिस्टर मैम ने हलवा सेरेमनी ऑर्गेनाइज करी, जो ये स्पेकुलेट एंड करती है कि हाँ अब budget में क्या आने वाला है, क्या नया जुड़ेगा, क्या हटेगा। हलवा सेरेमनी मींस कि budget अब फाइनलाइज हो चुका है और ये budget 2024 के लिए है, जो फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली हम एस्पिरेंट्स के लिए इलेक्शन ईयर में आ रहा है। अब इसकी वजह से कई सारी चीजें हमारे सामने नई होंगी या ऐसी होंगी जो नहीं होनी चाहिए, जैसे इकोनॉमिक सर्वे जो हर साल आता है, अब वो इस साल नहीं आएगा। budget के स्टार्टिंग में ही सारी स्पेकुलेशंस को रोकते हुए मैम ने बोला कि हम नहीं कर रहे हैं कोई नया अनाउंसमेंट, कोई आप ये सोचो कि हाँ कोई और नया इनकम टैक्स में रेट या रिबेट या एचआरए में अलाउंस या लोन में हेल्प या कोई और सब्सिडी, कुछ नहीं। अभी ये क्या है, ये एक interim budget है, यानी एक अंतरिम budget है। इंटरिम, इंटरिम मींस होता है बीच के अंतराल के लिए, बस मिडिल के लिए। अब क्या है कुल मिला के ये जो, ये जो, ये पूरा interim budget होता है ये खाली इसलिए होता है ताकि इस समय जो करंट में सरकार है, जो इनकम्बेंट सरकार है, वो अपना काम कर सके। Occurring between March 1 until a new government is formed, generally तब होता है जब इलेक्शंस होने होते हैं। इलेक्शंस हमें पता है कि हाँ ठीक है अप्रैल मई में होंगे, हमारे यहाँ जनरल इलेक्शंस होंगे और वो हमारे लोकसभा चुनाव होंगे, ठीक है, तो उसके बाद फिर नई सरकार चुनी जाएगी। अब इसी के लिए इस दौरान के लिए, क्योंकि budget तो आएगा फिर पूरे साल के लिए आता है budget, अब ऐसे में अगर नई सरकार कोई और हो जाए तो वो तो कह देगी नहीं नहीं हम नहीं मान रहे जो पहले फरवरी में आया था, हम तो मई में आए हैं, हम तो फिर से लाएँगे नया budget. तो इसी को सॉल्व करते हुए संविधान ने शुरू से सोच रखा था कि हम क्या करेंगे, हम budget वाले, अ, समय को हम ऐसे बोलेंगे या तो इलेक्शन ईयर या नॉन इलेक्शन ईयर। तो अब अगर ये इलेक्शन ईयर है तो हम यहां पे देखेंगे हाँ भैया क्या हो रहा है। हम यहां पे सरकार को खाली इतनी छूट दे रहे हैं कि आप बस budget प्रेजेंट कर लो जो इलेक्शन ईयर में है। अगर यहां पे आप मेन मेन बातें करोगे खाली कि जो आपका एक्सपेंडिचर है, जो सरकार का जो एक्सपेंडिचर है वो आप पार्लियामेंट से खर्ची के रूप में ले लो, जेब खर्च जो कहते हैं। अब पार्लियामेंट, मैंने आप मेरे लेक्चरों में पढ़ते भी हो कि मैं बोलता हूं कि जो, कि जो प्रशासन की तलवार होती है वो होती है सरकार के पास, और प्रशासन का जो बटुआ होता है, जो प्र-, जो पर्स होता है वो होता है पार्लियामेंट के पास। पार्लियामेंट मम्मी है, मम्मी के पास सारे सब कुछ पैसे हैं, सब कुछ है, तो सरकार को मम्मी के पास आना पड़ता है पूछने के लिए कि हमें खर्चा करना है, प्लीज हमें पैसे दे दो बस। तो यानी कि अब यहां पे जो इनकम्बेंट सरकार है, ये सपोज नहीं है कि आप budget लाओ या इकोनॉमिक सर्वे लाओ, नहीं, आपको जरूरत नहीं है, नई सरकार आएगी उसकी जिम्मेदारी है। अभी आपको हाल फिलहाल में मार्च 1 से लेके जब तक नई सरकार आ रही है उस समय के लिए आपका जो जो खर्चा हो रहा है, then for that you need permission from the parliament to incur जितनी सारी कॉस्ट हो रही है, क्योंकि कॉस्ट तो है, कई सारे ऑफिसेज हैं, कई सारे फिक्स्ड एक्सपेंडिचर हैं, कई सारे एक्सपेंसेस हैं, इन्वेस्टमेंट हैं, तो वो तो सैलरी देनी देनी है अफसरों को। अब अफसरों को देनी है, पेंशन देनी है, और सारे प्रोग्राम है जो पॉलिसी अब जो चल रही चली रही है वो तो, तो ऐसे के लिए आपको कुछ कुछ पैसा चाहिए, कुछ कुछ खर्चा चाहिए। हम वो कहते हैं जब सरकार मांगती है पार्लियामेंट से कि हाँ ये हुआ है वोट ऑन अकाउंट, याद आ गया पार्लियामेंट चैप्टर, कितना लंबा चैप्टर था वो, हमने वहां पढ़ा भी था। पार्लियामेंट के पास पावर है पैसे को रोकने के लिए और पैसे को बाद में पूछने के लिए कि कहाँ कहाँ खर्चा कर दिए, कितना कर दिए, ये नहीं करना था, ज्यादा करना था, जो भी है। तो हम उसको कहते हैं कि पार्लियामेंट सरकार से बोलती है कि आप हमसे पैसा मांगो पहले फॉर्मली अच्छे तरीके से, उसको हम कहते हैं budget, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अब क्योंकि इलेक्शन ईयर है तो इसलिए वो एनुअल नहीं है, वो interim budget है, ठीक है। अब यहां पे संविधान की अकॉर्डिंग, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग जो वोट ऑन अकाउंट है कि आप अकाउंट के लिए आप वोट करवा रहे हो पार्लियामेंट, पार्लियामेंट आपको थम्स अप दे रहा है कि हाँ ठीक है आप कर सकते हो, दैट मींस कि you are seeking the approval of parliament for essential government spending, और कुछ ऐसे पैसे जो आपको निकालने हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। याद है हमारा भारत का संचित राजकोष, याद आ गया? हमारा जो राजकोष, हमारा जो खजाना है, वहां से अगर आपको कोई भी पैसा निकालना है उस बटुए में से, उस खजाने में से, तो आपको उस पार्लियामेंट से पूछना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे बैठे हैं जनता की डेमोक्रेसी से चुने हुए ऐसे ऐसे लोग जो वहां उनको रिप्रेजेंट करने गए हैं। अब उन्हीं को पूछते हुए सरकार कहती है कि हम तो ला रहे हैं interim budget, ठीक है, क्या है फिर interim budget क्या है और वोट ऑन अकाउंट क्या है? तो ये फर्क हो गया कि अच्छा ठीक है, वोट ऑन अकाउंट क्या है? वोट ऑन अकाउंट वो फॉर्मल तरीका है, वो रवैया है कि interim budget के द्वारा जब पार्लियामेंट पास करता है अब vote on account to meet the expenditures, essential government expenditures like salary है, ऑनगोइंग एक्सपेंसेस हैं, कई सारे सेक्टरों में लोन दे रखे हैं, पैसा दे रखा है, उनका तो पैसा जाना ही जाना है, वो तो खर्चा जाना ही जाना है, हर महीने की एक तारीख को सैलरी देनी देनी है, तो वो हम दे रहे हैं। अब ये पास्ट, ये कन्वेंशन ही है, ठीक है, चलो इसको हमने मान लिया कि ठीक है चलो इस पर डिस्कशन होगा नहीं होगा, बात की बात है। It is usually valid for up to two months बस, बट कैन बी एक्सटेंडेड। चलो ठीक है, ये कॉन्स्टिट्यूशन की लैंग्वेज है। कॉन्स्टिट्यूशन में तो बड़ा बड़ा फॉर्म में लिखा होता है, आपको तो पता है कैसी कैसी लैंग्वेज मैंने पढ़ाई है आपको कि vote on accounts, vote on credit, exceptional grant, notwithstanding anything in this, in the provisions of this chapter. इसका मतलब होता है the house of people shall have the power to make any grant in advance in respect. ठीक है भैया, ये पूरी लॉ की लैंग्वेज है। कुल मिला के हमें समझ में आ गया वोट ऑन अकाउंट माने पार्लियामेंट से पैसा मांगना, यानी कि जब सरकार, यानी सरकार के पर्टिकुलरली फाइनेंस मिनिस्टर और इनके सारे साथी officers, secretaries, joint secretaries, under secretaries, ये लोग जब जाते हैं पूरा budget लेके, तब पार्लियामेंट से कहते हैं सर हमारा प्लान ये है, हमारा एक्सपेंडिचर ये है, हमें इसके लिए खर्चा करना पड़ेगा और पार्लियामेंट की मंजूरी चाहिए, तो यानी पार्लियामेंट फिर उस पर वोट करेगी। ठीक है चलो कन्वेंशन है। अब इसके बाद हम आगे चले, हमने कहा क्या और कहीं कुछ और एंगल है? हाँ है। तो डिफरेंस क्या रहा? डिफरेंस ये रहा कुल मिला के जो interim budget है it consist of both expenditure भी और रिसीप्ट्स भी, पर जो कि एक नॉर्मल budget होता है, नॉर्मल budget में vote on account list only the expenditure borne by the government. यहां पे जो, जो हमारा वोट ऑन अकाउंट है वो खाली ये बताता है सरकार का पैसा कहां कहां लगने वाला है। अब जो <clears throat> interim budget होता है वो ये भी बताता है कि हाँ सरकार कहां से कमाने वाली है, ठीक है, रिसीट्स भी आ गए इसमें, रिसीट माने जहां जहां से पैसे की कमाई हो रही है, रेवेन्यू हो रही है, ठीक है। अब इसके बाद जो interim budget है it has to be discussed in the Lok Sabha and then passed. याद आ गया? मनी बिल, budget, ये सब पास करने की जिम्मेदारी कौन से हाउस पे है? खाली एक ही हाउस के पास है ये सब। अब यहां पे जो वोट ऑन अकाउंट है it deal specifically with expenditure only and it is passed by Lok Sabha. बस इसमें कोई और कंसिडरेशन नहीं, कोई डिस्कशन नहीं, कोई कुछ नहीं। Interim budget जो हुआ it can propose changes in the tax regime, whereas the vote on account cannot, cannot change the tax at any cost. नहीं हो सकता, बस खाली बात हो गई, ठीक है। Interim budget is similar to a full fledged budget, बस लेकिन क्योंकि टाइम अंतराल का, ये अंतराल की बात हो रही है क्योंकि नई सरकार आने वाली है कुछ दिनों में, उसको भी अपना काम करना होगा, तो has projections for a few months बस ओनली, वेयर एज जो, जो हमारा वोट ऑन अकाउंट होता है वो थ्रू द interim budget होता है, ठीक है भैया, okay. Interim budget is valid for an entire year. On the other hand, a vote on account is usually valid for 2 months only. Vote on account क्या है? एडवांस में पैसा लेके बैठे हुए हैं, बस हमें कुछ समय के लिए खर्चा करना है, कुछ कुछ हमें ब-, बातें सॉल्व करनी है, कई सारे जो लेंडिंग है उनको चलाते रहना है, सबकी सैलरी जानी है, वो सब करना है हमें, ठीक है। अब interim budget और डिफरेंस क्या है फुल फ्लेजेड budget में, ये और देखते हैं। Interim budget is a provisional financial arrangement. Provisional, provisional माने समझते हो, प्रोविजनल डिग्री जैसे हमें मिलती है कि प्रोविजनल है ये, अ, मतलब, मतलब ये और कोई सर्कमस्टांस के अंडर ये, ये, ये उसमें कोई, कोई और कंसिडरेशन में आ सकती है, साफ बात है, ठीक है। It is it is typically presented during election period, जब जब इलेक्शन होते हैं, खास करके general election, Lok Sabha election, state के इलेक्शंस इसमें भागीदार नहीं बनते। अरे ठीक है कि यूपी में इलेक्शन है तो क्या interim budget लाएंगे क्या? नहीं, तब अपने आप पूरे देश का budget आएगा नॉर्मल। ओके, जब फुल फ्लेजेड budget होता है it is a comprehensive document, और ये डॉक्यूमेंट हर किसी के लिए अवेलेबल भी होता है, अभी देखते हैं वो भी कैसे होता है। फिर <clears throat> that delineates the government financial strategy for the entire fiscal year, कि सरकार कहां कहां पे पैसा लेके जाएगी, कहां कहां से पैसा लेके आएगी और कैसे उसको फिर बाद में, अ, अ, स्पेंड करेगी, ठीक बात है। अब जो interim budget हुआ इट एम्फेसाइजेस कॉन्टिन्यूटी, बस कि कॉन्टिन्यूटी बरकरार रहे, ऐसा नहीं हो कि इकोनॉमी में ब्रेक लग जाए, क्यों? क्योंकि इलेक्शन आ रहे हैं तो एक काम करो सब चीज छोड़ दो, कुछ मत करो, ये ना होने पाए, कॉन्टिन्यूटी बरकरार रहे। एसेंशियल एक्सपेंडिचर जो हमारे होने ही होने, एसेंशियल माने जो मजबूर है कि एक्सपेंडिचर जाएंगे ही जाएंगे, वो चलते रहें। और जो फुल फ्लेजेड budget होगा जो अगले साल आएगा, यानी 2025 में जो आएगा, it serves as a platform for introducing new policies, यहां पे आ सकती हैं। जहां भी नई पॉलिसी की बात आई वहां पे एक चीज होगी, क्या क्या होगी कि सर न्यू पॉलिसी लाने के लिए तो आपको पूरा पूरा पहले तो आपको प्रोसेस फॉलो करनी है। क्या क्या? पहले budget का प्र-, आप प्रेजेंटेशन करोगे, अच्छा, फिर जनरल डिस्कशन होगा उस पर लोकसभा में, फिर उसके बाद हाउस एडजॉर्न कर दिया जाएगा, यानी कि हाउस कुछ दिनों के लिए सस्पेंड हो जाएगा कि अपने अपने अब स-, ये सारी कमेटियां हैं इसको पढ़ेंगी और जांच पड़ताल करेंगी budget में। फिर डिमांड फॉर ग्रांट्स, याद आ गया अपना same parliament chapter, demand for grant, जब सरकार डिमांड करती है कि हमें पैसा दे दो एडवांस में, खर्चा करना है, हमारा कुछ और खर्चा आ चुका है, फिर एप्रोप्रिएशन बिल आता है, फिर फाइनेंस बिल आता है। फाइन, ठीक है भैया, ओके, ये सब हो रहा है। अब इसका मतलब समझ में आ गया कि जनरल डिस्कशन जो हुआ है on the budget is held on a day subsequent to the presentation.
जिस दिन budget हुआ है उसके अगले दिन चलो ठीक है होना शुरू हो गया, या उसी दिन भी हो सकता है जब फाइनेंस मिनिस्टर ने आके जब ये लोकसभा में आके पूरा बिल जब पेश किया, ठीक है। Discussion at this stage is confined to the general examination, अभी डिटेल एग्जामिनेशन नहीं हुआ है। जनरल डिस्कशन नाम से समझ में आ रहा है जनरल, हम नहीं मान सकते कि सारे एमपीज जो गए हैं उनको इतनी नॉलेज है कि वो सब पढ़ सकें, सारी बारीकियाँ समझ सकें पूरे फाइनेंसेस की। अब उन्हें तो मोटी मोटी बात बताओ खाली कि क्या हो रहा है, अच्छा है कि बुरा है, इन दी एंड हमें ये बताओ यस या नो। तो फिर उसके बाद जाता है वो अपने डिटेल्ड पॉलिसीज में, जब, जब इन, ये कमिटीज के पास, कमिटीज उसको एग्जामिन करती हैं हर चीज़ को कि अच्छा इन्होंने पैसा यहाँ मांगा, इसके लिए मांगा है, इसमें से इतना पैसा यहाँ डाइवर्ट किया जाएगा, इतना पैसा एलोकेट किया जाएगा, ये सारे फीचर फिर बाद में आते हैं। ओके फाइन, समझ में आया। जब मैंने कहा नई पॉलिसीज आ रही हैं, एक और, एक और एंटिटी सामने आएगी, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। ये आएँगी तब क्योंकि इलेक्शन ईयर है और एमसीसी आचार संहिता लगने वाली है। आचार संहिता लगती है तो कई सारी चीजें रोक दी जाती हैं। अगर आप ये देखोगे, ये इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट से ही हमने कई सारे क्वेश्चंस हैं उनके पास जो उन्होंने खुद ही आंसर कर रखे हैं कि क्या है कि क्या कोई मिनिस्टर या कोई authority can announce any financial grants, कोई और नए तरीके से कोई चंदा अनाउंस कर सकते हैं क्या, और lay foundation stones of any project schemes of any kind etcetera. No, absolutely not, answer is no. ठीक है, ये हो गया, आंसर नो हो गया। क्या budget provision has been made for a particular scheme और the scheme has been sanctioned earlier, can such scheme be announced और, और ये कोई नई स्कीम का इनॉग्रेशन हो सकता है क्या? Answer is no, again no, क्योंकि आचार संहिता लगी हुई है, एक पार्टी को ज्यादा उससे फेवर मिल सकता है, जो, जो आम पब्लिक होती है वो तो सोचेगी कि अरे वाह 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 क्या नई पॉलिसी आई है, भली पॉलिसी पहले ही सोच रखी थी, पर क्या अभी लॉन्च कर रहे हो, क्या नहीं करनी चाहिए? बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। फिर whether ongoing beneficiary scheme can be continued, यहां पे क्वेश्चन है, अगर कोई ऑनगोइंग ऑलरेडी कोई स्कीम चल रही है जिससे लोगों का भला हो रहा है, जो कि लोगों को के लोगों से के लोगों से बेनिफिट कर पा रहे हैं, देन इसमें भी कई सारी कैटेगरीज हैं। हम ये बोलेंगे कि आप सब चीज कंटिन्यू करो मत करो, इस पे क्वेश्चन करते हैं। Following types of existing works can be continued by government agencies without reference to the MCC. क्या क्या हमारे वर्क प्रोजेक्ट्स जो जो ऑलरेडी चल रहे हैं, ठीक है, बेनिफिशियरी प्रोजेक्ट जो जो चल रहे हैं, ठीक है, जिनके नाम से चल रहे हैं या किसी के कुछ भी चल रहे हैं। फिर registered beneficiaries of NREGA scheme, ये चल सकती है। फिर इसके बाद ऐसे <clears throat> ऐसे और कोई स्कीम जिनसे लोगों का वेलफेयर हो ही रहा है, वेलफेयर स्टेट की स्थापना जो हम कर रहे थे वो उससे बरकरार है और वही वेलफेयर स्टेट की तरफ हम बढ़ ही रहे हैं, अग्रसर हो रखे हैं, अगर वो स्कीम रनिंग है और वो जनरल पब्लिक इंटरेस्ट के लिए बढ़िया है तो चल सकती है वो, ठीक है, ये बात समझ में आई। और कहीं कोई प्रोविजन? हाँ है, संविधान में भी है, संविधान में कई सारे हैं, आर्टिकल 112, 114, 2, 266 और 266 का क्लॉज 2, ये सबके सब ये कहते हैं कि भैया budget के अराउंड हम क्या क्या हम क्या क्या सरकार क्या क्या ला सकती है। संविधान बहुत पहले लिख के छोड़ दिया गया था, संविधान में लिख के दे दिया था, हम मोटी मोटी बात करेंगे ऊपर। एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट सरकार को पेश करना ही करना है, हर साल करना है, करेगी सरकार, बस इन्होंने यहां इतना कह के छोड़ दिया। बाकी इसके बाद जो डिटेल है वो सारी की सारी इंट्रिकेसी फाइनेंस डिपार्टमेंट की है, हमारे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की है, जिनके अंदर डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू है, डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस है, ये सारे हैं। तो हमें कुल मिला के ये तो पता है कि हाँ हमने इकोनॉमी क्लास में भी देखा है ऋषभ सर की, सोनिया मैम की, कि हाँ budget में क्या होता है, कुछ कुछ ऐसे दो कंपोनेंट होते हैं मोटे, रेवेन्यू budget और कैपिटल budget. अब रेवेन्यू के अंदर भी दो और हैं, दो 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 और सब कैटेगरीज हैं, रेवेन्यू रिसीट्स और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स। कैपिटल के अंदर कैपिटल रिसीट्स और कैपिटल एक्सपेंडिचर। बस हम यहाँ पे क्या बात करेंगे, एक्सपेंडिचर ही एक्सपेंडिचर की बात करेंगे। हम यहाँ पे ये नहीं बात कर रहे कि सरकार कहाँ से कमाने वाली पैसा। interim budget है, दैट्स इट, बस। अब कई लोग कह रहे हैं अरे सर ये ये आ सकता है, वो आ सकता है, जब आएगा तब आएगा। अभी सब का सब स्पेकुलेशन हो रहा है, कोई भी अथॉरिटी ये नहीं कह सकती कि नहीं हमें पता है budget में क्या आने वाला है, सिवाय फाइनेंस मिनिस्टर के, सिवाय ऐसे ऐसे ऑफिसर्स के जिन्होंने साथ में बैठ के budget बनाया है। अब जब ये budget आएगा तब यूनियन मिनिस्ट्री की अपनी ऐप है, ये ऐप पे ये budget हमेशा मिलेगा, हर साल मिलता आ रहा है पिछले तीन साल से। तीन साल से ये budget इलेक्ट्रॉनिकली डिजिटली हर एमपीज को, जनरल पब्लिक को, बहुत आम, बहुत इजी, बहुत इजी कन्वीनियंट चीज़ है ये। भाई अपना डिजिटल इंडिया को हमने प्रमोट भी किया, हमने बोला कि हमारी ऐप है फ़ोन की, आप डाउनलोड करो, पूरा budget की उसमें आपको हर एक लेखा जोखा मिल जाएगा। और यही होगा, जिस दिन budget आएगा उस दिन सब लोग ये, आ, ये सारे न्यूज़ हाउसेज, मीडिया हाउसेज उसको इंस्टॉल करेंगे और budget की एक एक लाइन, दो दो लाइन पढ़ के हेडलाइन बना देंगे, अरे ये हो गया, अरे वो हो गया। जबकि budget पूरा एक बार में लास्ट स्टडी कोई नहीं कर रहा। ये बस हमें पहले बस एक बार ही बता देना कि अरे अरे ये नहीं आया, वो नहीं आया, वो उम्मीद नहीं है। एक बार budget आ जाए, लोग डिटेल स्टडी कर लें, तब आप एक बार लास्ट वीडियो देख लो, आपको उसमें सारे पॉइंटर मिल जाएँगे। हम वो सारी वीडियो आपको कवर करेंगे करेंगे, ठीक है। इसके बाद जरूरी नहीं है कि आप उसमें पचास वीडियो देखो, नहीं, खाली एक दो वीडियो देखो, दैट्स इट. इसके बाद आपको जरूरत नहीं पड़ेगी किसी की भी, ठीक है। हम आगे चले, हमने कहा और बताइए क्या है, कुछ Expectation है, कुछ तो होगी, किसी ने तो कुछ कहा होगा। हमने कहा हाँ ऐसा है, जब जो बड़े बड़े आपको पता है कि ऐसे बिग कॉर्पोरेट्स हैं जो, जो फाइनेंसेस में डील करते हैं, तो इसमें जैसे ई वाई है, अर्नस्ट एंड यंग, आपको पता है ई एंड वाई एक ऑडिट कंपनी है। तो इसके अलावा आर ये जो ये जो ये जो हमारी एमपीसी होती है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होती है, तो इनकी एक मेंबर हैं आशिमा गोयल मैम, इन्होंने भी कहा है कि हम रिजर्व बैंक के, हम मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर हैं और हम कुछ कुछ बातें कर सकते हैं कि हाँ जो पुअर फार्मर्स को हमने ऑलरेडी इतनी इतने इतने सालों से हम उनको डीबीटी दे रहे हैं, याद है, direct DBT, direct benefit transfer, ये होती है स्कीम। तो हम इनके तहत हम उनके डायरेक्ट अकाउंट में उनके हम पैसे भेजते हैं। अब हम कह रहे हैं कि हम यहाँ से सोच सकते हैं कि हम कॉन्टेम्पलेट करें ऐसे रिच फार्मर्स को टैक्स लगाने का, ताकि सब लोगों में समान तरीके से या इक्विटी या इक्विटेबल तरीके से ये हो सके कि हाँ भाई जो गरीब है उससे टैक्स ना लें, पर जो पैसा कमा रहा है, हम जिसका एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट हम खुद ही देख रहे थे क्योंकि वो आईटीआर भी भर रहे हैं, वो ऐसे रिच फार्मर्स, तो वो अपना फिर टैक्स देना शुरू करें। हम चाहते हैं ऐसा हो सके, ठीक है। तो रिच फार्मर्स को हम लाना चाहते हैं टैक्स स्लैब में, ये एक बात हो सकती है। अब ये मेंबर ने कहा है जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर हैं, ठीक है, तो इसलिए हम मान सकते हैं। उधर ईवाई कहती है कि government may extend, may extend the concessional जो 15% का टैक्स होता है कॉर्पोरेट्स पे 2025 तक ये टैक्स बढ़ सकता है, ताकि कंपनीज को टाइम मिले, कॉर्पोरेट्स को टाइम मिले अपने यहाँ इंडस्ट्री सेटअप करने के लिए। बस एक चीज ये हो सकती है, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को भी हम इंक्लूड करना चाह रहे हैं। आपको पता है PLI scheme, priority lending scheme, कई सारे ऐसे इन्वेस्टमेंट होते हैं, ऐसे सेक्टर होते हैं जो हम, जो हम प्रायोरिटी पे रखते हैं कि इन सेक्टर्स को पैसा देना पहले चाहिए। हम बैंक्स को बोल देते हैं अगर कोई ऐसा सेक्टर का कोई प्राणी आपके पास आ रहा है, चाहे एग्रीकल्चर से हो, चाहे कोई इन्वेस्टमेंट से हो, चाहे कोई <coughs> मैन्युफैक्चरिंग से हो, सीमेंट इंडस्ट्री लगानी है, किसी को कोई स्टोन की फैक्ट्री लगानी है, तो ऐसे में वो प्रायोरिटी लेंडिंग है क्योंकि वो जॉब्स जनरेट कर रहा है, वो इकोनॉमी में बहुत ज्यादा भागीदार है। ठीक, कोई कोल प्लांट की बात कर रहा है, किसी को अपने प्लांट में या ऑयल कंपनीज में या किसी को लोन चाहिए, तो ये प्रायोरिटी लेंडिंग पे रहते हैं कि हम इनको पहले देंगे। तो इस पीएलआई स्कीम के अंदर हम कई सारे सेक्टर्स को लाना चाह रहे हैं, जैसे गारमेंट्स, ज्वेलरी या फिर हमारे हैंडीक्राफ्ट्स जो हमारे interim budget में ये हो सकता है। अब ये डेलॉइट ने कहा है, ठीक है। तो एक और जो ऑडिट की एजेंसी है, जो, जो, जो कंपनी है, बहुत बहुत नामी कंपनी, बहुत बड़ी कंपनी है, ठीक है, इन्होंने बोल दिया। अब सेंटर यहां पे पीटीआई को बताता है कि ये हो, ये हो सकता है, हम उम्मीद कर रहे हैं, centre also likely to announce in the upcoming interim budget कि हम एक बहुत ज्यादा एग्रीकल्चर के लिए, आई एम सॉरी, हम्म, तो हम एग्रीकल्चर के लिए हम थोड़ी सी, हम लोन में ज्यादा, आ, इनको हेल्प देना चाह रहे हैं। कितनी हेल्प देना चाह रहे हैं? हम देना चाह रहे हैं एग्रीकल्चर को, हम जो क्रेडिट देते हैं वो 22 से 25 लाख करोड़ का हम उसको टारगेट सेट कर सकते हैं अगले फाइनेंशियल ईयर के लिए, ठीक है। अब ये सब स्पेकुलेशन है, पीटीआई को किस सोर्स ने कहा है we don't know, so we don't know कौन, कौन बोल रहा है बातें। अब इधर जो पीएफआरडीए होती है, जो पेंशन जो हमारे फंड होते हैं, जो उसको रेगुलेट करती है जो संस्था पूरी, वो पीएफआरडीए सोच रही है कि हम ईपीएफओ के साथ मिलके हम पैरिटी पे आ जाएं, बराबर हो जाएं। ईपीएफओ क्या करता है, याद है जो हमारा प्रोविडेंट फंड होता है, जो हम, जो हम कंपनीज के साथ मिलके हम अपना पीएफ खोलते हैं, जिसमें जो एम्प्लॉयर होता है कंपनी वो भी पैसा डालता है, सैलरी वाला पर्सन वो भी पैसा डालता है। तो हम चाहते हैं ईपीएफओ और पीएफआरडीए दोनों के दोनों पैरिटी पे आ जाए ऑन द टैक्सेशन फ्रंट, बस टैक्सेशन फ्रंट पे, ठीक है। इधर सीनियर सिटीजन्स को जो 75 से ऊपर हैं उनको विड्रॉल में या इन्वेस्टमेंट में थोड़ी सी रियायत उनको मिल सकती है, बस ये दैट्स इट। यहां पे हमारा budget का डिस्कशन अभी एक्सपेक्टेशन वाला पार्ट क्लियर होता है। जब budget आ जाएगा उसके बाद जब डिटेल्ड एनालिसिस हो जाएगी तब हम एक वीडियो देखेंगे जिसमें हमारा सारा काम हो जाएगा। ठीक बात हुई। अब विद दैट हम इस न्यूज को यहां क्लोज करते हैं, पॉज करते हैं, इस न्यूज को, इस न्यूज पे हम फॉलो अप बनाते रहेंगे। Till then you keep studying, stay safe, good luck.